नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आजकल देश के जितने चोर भ्रष्ट नेता हैं सब के सब इकट्ठा हो रहे हैं पीएम मोदी के खिलाफ साजिश करने में। सारे के सारे भ्रष्ट नेताओं की फौज जमा हो रही है और उस फौज के मुखिया बनने की कोशिश Arvind Kejriwal कर रहे हैं, क्योंकि Arvind Kejriwal जो अपने आप को लगातार कट्टर ईमानदार कहते हैं, अभी भी वो इतने परेशानियों के बावजूद, भ्रष्टाचार के इतने मामलों के बावजूद, जबकि उनके नेता जेल की सलाखों के पीछे हैं, इसके बावजूद भी बेशर्मी से कट्टर ईमानदार पार्टी कहते नजर आते हैं। ये आजकल उन पार्टियों के मुखिया बनने की कोशिश कर रहे हैं जो कि भ्रष्टाचारी नेताओं को बचाने के लिए पीएम मोदी के खिलाफ साजिश कर रहा है। और अब जबकि धीरे धीरे एक एक करके पार्टियों ने Aam Aadmi Party का साथ देना छोड़ दिया, Arvind Kejriwal का साथ देना छोड़ दिया, तो केजरीवाल ने एक नई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी शुरू की। उन्होंने सोचा कि अगर पार्टियों के स्तर पर पीएम मोदी का विरोध करते हैं, अगर पार्टियों का नाम लेके ये बार बार जो बातें कर रहे हैं कि पीएम मोदी ने ईडी और सीबीआई का गलत इस्तेमाल करके सारे नेताओं का गिरफ्तार करवाया, उनके खिलाफ मामले दर्ज करवाए और मनी लॉन्ड्रिंग केस में सारे के सारे नेताओं को टारगेट कर रहे हैं जो विपक्षी पार्टियों में बैठे हुए हैं, तो फिर इसका परसेप्शन क्रिएट नहीं होता लोगों के बीच। लोगों को यह लगता है कि चूंकि ये पार्टियां खुद भ्रष्टाचार में फंसी हुई है तो ऐसे में इनके बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और इसीलिए Arvind Kejriwal ने एक नई कॉन्स्पिरेसी की और उस कॉन्स्पिरेसी में वो रंगे हाथ पकड़े गए हैं। ये पीएम मोदी के खिलाफ जो केजरीवाल ने साजिश की है, उस साजिश में अभी तक केजरीवाल के 6 साथियों की गिरफ्तारी हो चुकी है और उसमें से कुछ लोगों ने साफ तौर पर कहा कि ये पूरी की पूरी साजिश Arvind Kejriwal की रची हुई थी। Aam Aadmi Party के दफ्तर से ये सारा का सारा खेल चल रहा था और इसलिए 100 से ज्यादा एफआईआर भी दर्ज किए गए हैं। ये जो पूरी की पूरी कॉन्स्पिरेसी है वो पीएम मोदी को बदनाम करने की साजिश है, क्योंकि पीएम मोदी से इस बीच ये सारे के सारे भ्रष्टाचारी पार्टियां परेशान हैं, चाहे ममता बनर्जी हो, Arvind Kejriwal हो, केसीआर हो, उद्धव ठाकरे हो या फिर शरद पवार हो। ये सारे के सारी पार्टियों के नेता ये जान रहे हैं कि जितने भी भ्रष्टाचार अब तक इन लोगों ने किया है उसकी कुंडली अब सीबीआई और ईडी के पास है और इनके नेता एक एक करके जेल जाने की तैयारी में लगे हुए हैं। इसलिए Arvind Kejriwal ने अपनी पार्टी के नाम का इस्तेमाल किए बगैर यह दिखाने की कोशिश की कि दिल्ली के अंदर केजरीवाल नहीं बल्कि मोदी के खिलाफ लोग इकट्ठा हो रहे हैं, पीएम मोदी के विरोध में साथ में खड़े हो रहे हैं। और इसलिए इन लोगों ने एक साजिश रची और उस साजिश में प्रिंटिंग प्रेस के कुछ मालिकों को बड़े बड़े टेंडर दिए गए। इसमें 2 प्रिंटिंग प्रेस के मालिक गिरफ्तार किए गए हैं, जिसे 50-50 हजार पोस्टर छापने के ऑर्डर दिए गए थे। यानी दोनों प्रिंटिंग प्रेस की बात करें तो दिल्ली के 2 प्रिंटिंग प्रेस में 1 लाख पोस्टर छपवाए जाने थे, जिसमें से 10,000 अभी बरामद किए गए हैं। और वो 1 लाख पोस्टर किस बात के लिए था? उसमें एक ही बात लिखा हुआ था और वो जो थी वो कि Modi hatao Desh Bachao. इसमें और कुछ नहीं था, न प्रिंटिंग प्रेस का नाम, न किसी पार्टी का नाम, न किसी संगठन का नाम। यानी कि सामान्य लोगों के आधार पर यह साजिश रची गई कि दिल्ली के लोग पीएम मोदी से इतने नाराज हैं कि अब उनके खिलाफ सड़कों पर पोस्टर लगाने लगे हैं। लेकिन यह कॉन्स्पिरेसी धीरे धीरे खुल गई और Delhi Police के एक हेड कांस्टेबल ने सबसे पहले देखा कि कुछ जगह पर एक युवक पोस्टर लगा रहा है। वो पोस्टर Modi hatao Desh Bachao का है। जब उसे उस युवक से पूछताछ की तो उसने किसी के बारे में कुछ नहीं कहा और कहा कि हमें जो 4-10 पोस्टर लगाने के लिए कहा गया था, हमें उसके लिए पैसा दिया जा रहा है, इसलिए हम तो सिर्फ और सिर्फ ये पोस्टर लगा रहे हैं। हेड कांस्टेबल ने उसके पास से कुछ पोस्टर बरामद किए और उसके बाद पूछताछ के साथ ही उस युवक को छोड़ दिया गया। लेकिन Delhi Police की बैठक हुई और ये पता लगाने की कोशिश की गई कि ये कॉन्स्पिरेसी की जड़ कहां है और उसके 2 दिन बाद ही पता चला Aam Aadmi Party के दफ्तर से निकलते हुए एक वैन में, जहां पर 10,000 से ज्यादा ऐसे पोस्टर थे और वो रंगे हाथ पकड़ा गया वैन में बैठा हुआ 2 व्यक्ति। जब उससे पूछताछ की गई तो उसने बताया कि हम प्रिंटिंग प्रेस में काम करते हैं, हमारे जो प्रिंटिंग प्रेस का मालिक है उसने कहा था कि ये सारे के सारे पोस्टर Aam Aadmi Party के दफ्तर में पहुंचाना है। जब उसने प्रिंटिंग प्रेस के मालिक से सवाल किया कि ये पोस्टर जो बने हैं उसमें कहीं भी Aam Aadmi Party लिखा हुआ तो नहीं है, तो प्रिंटिंग प्रेस के मालिक ने कहा कि तुम्हें जो कहा जा रहा है वही करो, इससे ज्यादा कुछ सवाल करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये वैन ले जाओ और Aam Aadmi Party के दफ्तर में जाकर ये सारे के सारे पोस्टर पहुंचा दो। उसके बाद से अलग अलग इलाकों में छापेमारी की गई। 6 लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें 2 प्रिंटिंग प्रेस के मालिक भी हैं, जिसके वो Aam Aadmi Party की तरफ से ऑर्डर दिए गए थे कि 50-50 हजार ऐसे पोस्टर छापे जाएं। और अब जब 6 लोगों को गिरफ्तार किया गया है तो उसके बाद दिल्ली के अलग अलग कोनों में करीब करीब 100 से ज्यादा एफआईआर दर्ज किए गए हैं। एफआईआर तो दर्ज किए गए हैं 2 मामलों में, जिसमें से एक दीवारों को खराब करने, सार्वजनिक संपत्ति के सौंदर्यीकरण को खराब करने के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज किया गया और दूसरा एफआईआर उन दोनों प्रिंटिंग प्रेस के मालिकों के खिलाफ दर्ज किया गया, जिसमें उसका नाम दर्ज नहीं किया गया है। क्योंकि अगर कोई भी पोस्टर छापे जाते हैं, बैनर छापे जाते हैं, तो जो संगठन या जो व्यक्ति उस पोस्टर को छपवाता है उसका नाम भी लिखा जाना जरूरी है। और दूसरी तरफ जिस प्रिंटिंग प्रेस में यह छपवाया जा रहा है उसका नाम भी दर्ज होना चाहिए। लेकिन इन लोगों को तो एक अलग परसेप्शन क्रिएट करना था, इसीलिए न तो Aam Aadmi Party का नाम उसमें है, न ही प्रिंटिंग प्रेस का नाम है। इसके पीछे एक बड़ी वजह मानी जा रही है, क्योंकि पिछले दिनों से जब से मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी शराब घोटाले में हुई है, उसके बाद से दिल्ली का माहौल बदलता दिखाई पड़ रहा है। Arvind Kejriwal फ्रस्ट्रेटेड हो गया है, परेशान है कि अब उसका नंबर भी आने वाला है। लेकिन उससे ज्यादा बड़ी परेशानी इस बात के लिए भी है कि दिल्ली के लोगों के अंदर यह भावना पैदा होने लगी है कि Aam Aadmi Party ईमानदार पार्टी नहीं है। पिछले दिनों जब कुछ मीडिया रिपोर्ट्स और रिपोर्टर्स लोगों से बात करने के लिए गए तो उसमें अलग अलग रिपोर्ट सामने आए। उसमें Arvind Kejriwal के बारे में जो पहले से उनकी धारणाएं थी वो धारणा बदल चुकी है। हालांकि कुछ लोगों ने यह कहा कि दिल्ली में स्कूलों के अंदर, अस्पतालों के अंदर थोड़ा काम बेहतर हुआ है, लेकिन इससे घोटाले का कोई लेना देना नहीं है। अगर आपने थोड़ा बहुत काम किया तो इसलिए आपको लाइसेंस नहीं दिया जा रहा है कि आप घोटाले करें। इसलिए कट्टर ईमानदार कहे जाने वाले Aam Aadmi Party पर अब सवाल उठता है। और दूसरी तरफ जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में बात की गई तो लोगों ने कहा कि जिस तरीके से विदेशों में भारत का नाम रोशन हुआ है, जिस तरीके से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत लोगों के अकाउंट में पैसे आने लगे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो काम किया है उनको अब ये काम बरकरार रखने के लिए और मौका दिया जाना चाहिए। और ये बात दिल्ली के लोगों की थी। और जब ये रिपोर्ट सामने आई तो उसके बाद Arvind Kejriwal की कैंप में बौखलाहट मच गई। ये धीरे धीरे अपने दड़बे से बाहर निकलने लगे, कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया और उसके साथ भलसवा डेयरी के उन जगहों पर पहुंच गए जहां कूड़े का पहाड़ है। एमसीडी के स्तर पर काम करने की कोशिश की। Arvind Kejriwal की पार्टी ने डोर टू डोर कैंपेन करने की पूरी तैयारी कर ली कि अब घर घर तक जाकर बताएंगे कि उनके नेताओं के साथ पीएम मोदी ने गलत किया है। यहां तक कि केजरीवाल ने अपने इंटरव्यू में भी इसी तरीके के फर्जीवाड़े का जिक्र किया कि जब पीएम मोदी से कोई मिलने जाता है तो उनको कुछ लोगों ने बताया कि पीएम मोदी से मुलाकात करने वाले लोगों के साथ जब वो बैठकर बातचीत करते हैं तो ज्यादातर समय वो Arvind Kejriwal की बुराई में बिताते हैं। ये बात Arvind Kejriwal ने खुद कही है, जबकि Arvind Kejriwal अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए जाते हैं तो वो ऐसे हाथ जोड़कर खड़े रहते हैं जैसे कि एक सामान्य व्यक्ति उनके सामने खड़ा हो। लेकिन Arvind Kejriwal बाहर निकालकर वही हेकड़ी दिखाते हैं और पीएम मोदी के साथ मीटिंग में अगर इस तरह की बातें होती तो अब तक ये बात सामने आती कि किसी भी मंच पर अभी तक पीएम मोदी ने Arvind Kejriwal का डायरेक्ट नाम लेना भी अच्छा नहीं समझा है। वो उनको डायरेक्ट नाम से बोलते भी नहीं हैं, वो मुद्दों की चर्चा करते हैं। लेकिन Arvind Kejriwal को लगा कि इस बीच जो उनके खिलाफ दिल्ली के लोगों के अंदर परसेप्शन बदल रहा है, उसमें ये जरूरी है कि यहां के लोग चलते फिरते ये देखें कि दिल्ली में अभी Arvind Kejriwal का वर्चस्व है, यहां के लोग उनको चाहते हैं। और यही कारण है कि पोस्टर पर ना तो प्रिंटिंग प्रेस ना ही Aam Aadmi Party का नाम होना चाहिए, बल्कि यह दिखना चाहिए कि दिल्ली के लोगों ने आपस में मिलकर यह तय किया है कि अब मोदी हटाने और देश बचाने के लिए एक पोस्टर अभियान शुरू किया जाए। और जब लोग चलते फिरते ये देखेंगे कि दिल्ली में चारों तरफ Modi hatao Desh Bachao के पोस्टर लगे हैं और वो भी बिना किसी पार्टी के नाम के साथ, तो उनके अंदर इस बात के लिए माहौल बदलेगा कि अभी भी केजरीवाल के समर्थक लोग हैं। और इसीलिए ये परसेप्शन क्रिएट करने के लिए इन लोगों ने पूरी की पूरी कॉन्स्पिरेसी की। लेकिन जैसे ही Delhi Police ने उन 6 लोगों को गिरफ्तार किया और अभी गिरफ्तारियां बाकी है, वैसे ही Aam Aadmi Party की पोल खुलने लगी। Aam Aadmi Party पहले तो चुपचाप बैठी रही, लेकिन उसके बाद जब लगा कि एक केजरीवाल के साथ साथ पूरी की पूरी टीम फंसने वाली है, तो फिर इसने अपनी चुप्पी तोड़ी और फिर इस मामले में घुस गया। Aam Aadmi Party की तरफ से कहा जाने लगा कि जब एक पोस्टर से पीएम मोदी डर गए तो इससे बड़ा डिक्टेटरशिप और क्या हो सकता है। लेकिन सवाल पोस्टर का नहीं है, सवाल गैर कानूनी तरीके से पोस्टर लगाने का है, संविधान के खिलाफ काम करने का है और उसमें केजरीवाल एंड गैंग की पूरी की पूरी कॉन्स्पिरेसी का है, इसके तार Aam Aadmi Party के दफ्तर से जुड़े हैं और अब Delhi Police Aam Aadmi Party के दफ्तर को नोटिस देगी, वहां के ऑफिस बियरर बताएंगे कि ये सारी की सारी कॉन्स्पिरेसी कहां से चल रही थी और फिर ये जांच Arvind Kejriwal तक भी पहुंचेगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।